बहुत स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने चैनल CivilEngineersbro पे। तो बता दूं कि जितने भी व्यूअर्स इस वीडियो को देख रहे हैं सभी के मन का, और बता दूं कि अभी का सबसे हॉट क्वेश्चन यही है कि बिहार अमीन परीक्षा कब होगी। जी हाँ दोस्तों, बिहार में अभी सबसे बड़ा हॉट क्वेश्चन है कि बिहार अमीन परीक्षा कब होगी। तो इस विषय पे इस वीडियो को जो है आ, बनाने वाले हैं और इस वीडियो में पूरा अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि पूरा अंत तक बने रहिएगा तभी आपको हर वह डाउट जो आपके मन में सवाल पैदा कर रहा है, कन्फ्यूजन पैदा कर रहा है, वह क्लियर हो पाएगा। ठीक है, ये बताने वाले हैं कि सड़सठ सौ सत्रह सौ सड़सठ अमीन बहाली कैंसिल होगा या फिर कैंसिल नहीं होगा, इसका आगे का प्रोसेस होगा। संविदा पर बहाल है अमीन से फर्क पड़ने वाला है या नहीं पड़ने वाला है, कब तक परीक्षाएं होंगी, ये सब कुछ क्लियर कर देने वाले हैं इस वीडियो में। तो स्पष्ट शब्दों में इस वीडियो को बना रहे हैं। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। ठीक है, तमाम सवाल आता है, मैं जो भी वीडियो पोस्ट करता हूँ सभी वीडियो के कमेंट में मैं यह पढ़ता हूँ, तमाम सवाल आते हैं, सर बिहार अमीन परीक्षा कब होगी, अब उम्मीद ख़त्म हो गया है। ठीक है, तो बता दो कि उम्मीद ख़त्म नहीं करना है, और उम्मीद कैसे ख़त्म नहीं करना है, उम्मीद कायम रखना है, कैसे कायम रखना है, इस वीडियो में वह सारा उदाहरण देने वाले हैं, उदाहरण देकर समझाने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और शुरू करके एक एक करके आप सभी का मन का जो भी डाउट है वह क्लियर कर देते हैं। ठीक है, सबसे बड़ा बात तो आपको कॉन्फिडेंट होकर मैं बता दूं कि बिहार अमीन परीक्षाएं जो है ज़रूर होंगी, थोड़ा लेट होगा, थोड़ा विलंब होगा, लेकिन एग्ज़ाम ज़रूर होगा। सबसे पहले बता दें कि इसका पोर्टल आवेदन के, के लिए दो बार ओपन किया गया। एक तो 2019 में इसका आवेदन लिया गया, फिर इसको 2020 में पुनः पोर्टल ओपन किया गया और 2020 में भी लिया गया। बता दें कि इस बीच अभी तक जो है दो बार कोरोना दस्तक दे चुकी है और अभी जो है 2021 का जो कोरोना है इससे अभी भारत सरकार नहीं उबरा है, बाहर नहीं निकला है। आप देख सकते हैं देश में इतना बड़ा एग्ज़ाम रेलवे एनटीपीसी और ग्रुप डी, पता है कि आपको रेलवे एनटीपीसी सातवें फेज का एग्ज़ाम सिर्फ लेना बाकी है, उस पर कोई सर अभी जो है भारत सरकार निर्णय नहीं ले पा रही है। तो आपको मामूली नहीं लग, आपको ये नहीं लगता कि बिहार सरकार किसी परीक्षाओं को कंडक्ट कराने के लिए कैसे निर्णय ले लेगी इतनी जल्दी? मेरे अनुसार आपको अभी भी जो है दो महीना जब तक कोरोना का डर ख़त्म नहीं हो जाता है, बिहार सरकार, भारत सरकार या इस देश में, इस राज्य में, इस पूरे कंट्री में, तब तक आप लोगों को धैर्य रखना पड़ेगा और यह मन से क्वेश्चन उतार दीजिए, हटा दीजिए कि बिहार अमीन परीक्षाएँ कब होगी या नहीं होगी, ठीक है। बस माइंड को पॉजिटिव बना के रखिए कि ज़रूर होगी, ठीक है। आपको इसमें जो है उदाहरण देकर समझाने वाले हैं, ठीक है। वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि आप लोग के लिए ही वीडियो बना रहे हैं। आप लोग जब भी सवाल करते हैं मुझे भी तकलीफ होता है कि आप लोग परेशान हो रहे हैं, ठीक है। लेकिन अभी हम सब कुछ नहीं कर सकते हैं, हम सब एक ही चीज़ कर सकते हैं कि अपने परीक्षाओं की तैयारी को अंतिम रूप दे सकते हैं, ठीक है। आपको इतना पता है कि परीक्षा की तैयारी कभी पूर्ण नहीं होती है जब तक आप परीक्षा आपका अच्छा नहीं जाता है, परीक्षा आपका बढ़िया से नहीं जाता है, तब तक आपका कोई भी एग्ज़ाम पूर्ण नहीं होता है, ठीक है। तो जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता है तब तक ये सोचकर कि हाँ एग्ज़ाम होगा और आज ना कल ज़रूर होगा, एग्ज़ाम की तैयारी करते रहें। बिहार एसएससी इंटर स्तरीय 2014 विज्ञापन, बता दें कि पूरा सात साल प्लस हो गया है, लेकिन उसका प्रक्रिया अभी तक चल रहा है। ये नहीं है कि प्रक्रिया को स्टॉप कर दिया गया या फिर ये नहीं है कि दो तीन साल पाँच साल लेट हो गया तो सरकार उसको भुला दी गई है। बीएसएससी में बता दे कि फर्स्ट यानी कि पीटी प्लस मेंस और इसके बाद फिजिकल, बहुत सारे का फिजिकल भी शायद हो चुका है, बता दूं। इसमें अब बाकी है टाइपिंग टेस्ट, ठीक है, उसके बाद मेडिकल टेस्ट, ये सब कुछ होना बाकी है और उसके बाद नियुक्ति हो जाएगा। तो एक सात साल प्रक्रिया चलने के बाद भी सब उम्मीद कायम रखे हुए हैं और सबके मन में यह हौसला है कि जल्द ही वो लोग बिहार के कर्मचारी के पद पर नियुक्त हो जाएंगे। तो आप लोग का तो अभी दो साल भी नहीं हुआ है और इन दो सालों में दो दो बार कोरोना दस्तक दे चुकी है और वह एक ऐसा महामारी है जो जो संपर्क में आने से फैलता है। आप सभी को पता है ना, पता है ना, दो गज दूरी मास्क है ज़रूरी, तो नज़दीक संपर्क में आने से फैलता है। तो मैं आपको साफ-साफ स्तर में ये भी बता दूं कि आप लोग अमीन के पद पे चयनित होने वाले हैं और बिहार के परमानेंट अमीन के पद पे चयनित होंगे। सभी को अंचल, समाहरणालय, निदेशालय विभागों में पोस्टिंग मिलेगा, जो कि एक परमानेंट होगा, साठ साल का जॉब होगा, उसमें भी आपको फिक्स सैलरी मिलेगा और साथ में बहुत सारा भत्ता भी मिलेगा, बहुत सारा लाभ भी मिलेगा जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलता है, ठीक है। तो बता दूं कि जो भी बैक, जो भी परमानेंट नियुक्तियां होती है, जो एग्ज़ाम बेसिस पे होती है, खासकर बिहार में, उसमें टाइम लगता ही है। इतना बड़ा एग्ज़ाम जो बीपीएससी का है वह सारे लगभग तीन साल में क्लियर हुआ है। इतनी बड़ी जो है कि परीक्षाएं हैं बीपीएससी, के थ्रू जो एसडीएम, डीएसपी, सीओ ये सारे जो बनते हैं, सो राजस्व अधिकारी ये सब बनते हैं। सो तो फिर आप तो एक अमीन है ना, अमीन के पद पे चयनित होने वाले हैं ना, तो फिर आपको बहुत ज़्यादा धैर्य रखने की ज़रूरत है। और बता दे कि जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता है यह सोच कर चले कि हाँ, एक और चीज़ बता दे कि बिहार में आगे जो है बिहार बीएसएससी इंटर स्तरीय वह स्नातक स्तरीय परीक्षा रिक्तियाँ जो है जल्द आने वाली है, विज्ञापन जल्द आने वाली है। तो मैं जो आपको डेली शाम के सात पंद्रह में जो पंद्रह क्वेश्चनों का भी क्विज करवा टेस्ट लेता हूँ, सेट प्रैक्टिस करवाता हूँ, वह बिहार के सभी परीक्षाओं में हेल्प करेगा, तो सभी परीक्षाओं में आपका अच्छा मार्क्स उठाएगा। इसलिए जुड़ना ना भूले और ये क्वेश्चन मत करें कि एग्ज़ाम का कोई ठीक ही नहीं है, एग्ज़ाम का कोई शेड्यूल ही जारी नहीं हुआ है और सिर्फ वीडियो पे वीडियो, वीडियो पे वीडियो, सेट प्रैक्टिस पे सेट प्रैक्टिस प्रोवाइड हो रहा है। ठीक है, इससे मेरा भी कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है, इससे मुझे कुछ नहीं मिल जाता है। आपको साफ साफ शब्दों में बता दूं, इससे मुझे कुछ नहीं मिलता है। चालीस पचास व्यूज पे मुझे कुछ नहीं होने वाला है। हाँ, अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे 200 कम से कम व्यूज जाएगा, 300 व्यूज, 300 एक्टिव कैंडिडेट हो जाएंगे, तो मैं आपको 75 क्वेश्चनों का हर रोज़ सेट प्रैक्टिस देने की कोशिश करूंगा आपके पैटर्न के अनुसार। ठीक है, तो अब आगामी जो है इंटर स्तरीय स्नातक स्तरीय बिहार एसएससी का विज्ञापन जारी होने वाला है, तो उसमें भी आपको यह सेट जो है बहुत ही हेल्प हेल्प करेगा। इसलिए आप किसी एक एग्ज़ाम के भरोसे बैठना छोड़ दें और पैनिक होना छोड़ दें। बिहार में जितनी भी वैकेंसियाँ आती है, अगर उसके लिए आप दक्षता रखते हैं, क्वालिफिकेशन है, तो ज़रूर भरें और सभी परीक्षाओं की तैयारी करें। सभी परीक्षाओं में लगभग लगभग एक ही पैटर्न है, कोई अलग पैटर्न नहीं है। वही मैथ, रीजनिंग, हिंदी, इंग्लिश और जनरल स्टडी पूछता है। तो सभी एग्जामों में यह जो है आपको हेल्प करेगा। जो भी मैं क्वेश्चन देता हूँ बीपीएससी की पीटी में भी आपको हेल्प करेगा। तो स्नातक अगर आपका क्लियर है, स्नातक पास है, तो आप बीपीएससी की भी तैयारी कर सकते हैं। दूसरी बात बता दूं कि जो संविदा पे बहाल अमीन हुए हैं, ठीक है, संविदा पे जो बहाल हुए हैं, ठीक है, उससे क्या फ़र्क पड़ने वाला है, तो बता दूं कि साफ साफ शब्दों में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। जो भी संविदा पे कर्मचारी विभाग के अंतर्गत, यानी कि राजस्व विभाग, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अंतर्गत बहाल हुए हैं, ठीक है, सब जो है, सब जो है स्पेशल सर्वे के कर्मचारी है, स्पेशल सर्वे के कामों में लगाए जा रहे हैं। बता दें कि केंद्र सरकार का यह महत्वाकांक्षी योजना है कि सभी राज्यों में, पूरे देश में स्पेशल सर्वे हो, नए तरीके से नक्शा तैयार किया जाए, उसको सब कुछ डिजिटल बनाया जाए। उसके लिए सारे कर्मचारियों को संविदा पे बहाल किए गए, न कि वह परमानेंट है, संविदा पे बहाल है, ठीक है, लिमिट समय के लिए है। तो बता दें कि उनसे आपका कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। एक लंबे समय से बिहार में अस्थायी अमीन की नियुक्ति नहीं हुई है, ठीक है, जितने भी बहाली है, जैसे कि आंचल हो गए, निदेशालय हो गए, समाहरणालय हो गए, जितने भी जितने भी डिपार्टमेंट हैं, सभी विभागों में अमीनों की कमी है, परमानेंट अमीन की कमी है, इसके लिए यह बहाली निकाला गया है। और आपको बता दें कि बिहार में कि कहीं भी जो भी किसी भूमि पे उलझन आता है या समस्या आता है तो वहाँ सभी लोग सबसे पहले सरकारी अमीन को ही याद करते हैं। ठीक है, तो एक सरकार का अमीन भी होना अनिवार्य है ताकि सारे समस्याओं को दूर कर सके, इसलिए आप लोग का नियुक्ति किया जा रहा है। तो संविदा पे जो बहाल हुए कर्मचारी, उनसे कोई मतलब ही नहीं है आपका, आप अलग है, आप साठ साल के लिए फिक्स है, आपका अलग सैलरी मिलेगा, आपका अलग भत्ता मिलेगा। संविदा पे जो बहाल हुए उनको सिर्फ सैलरी दिया जा रहा है, कोई भत्ता नहीं दिया जा रहा है, कोई सरकारी लाभ नहीं दिया जा रहा है। और वो विशेष सर्वेक्षण के कर्मचारी हैं, पदाधिकारी के तौर पे नियुक्त हुए हैं। ठीक है, उनका काम अलग है और आपका काम अलग होगा। ठीक है, और दूसरी बात बता दूं कि एग्ज़ाम आपके बहुत जल्दी हो सकते हैं। फिलहाल मैं आपको स्पष्ट बता दूं कि कोई भी ऑफिशियली अपडेट नहीं मिला है, लेकिन लेकिन आपके एग्ज़ाम जल्द ही हो सकते हैं। इसलिए बता दूं तो मैं आप सभी को एकदम स्पष्ट कर दूं कि हो सकता है कि आपका एग्ज़ाम बहुत ही जल्दी हो, जब तक जैसे कि जैसे कि बिहार के मंत्री हाल फिलहाल में ही अपडेट आया कि बिहार के मंत्री एजुकेशनल डिपार्टमेंट जैसे कि स्कूल कॉलेज को जल्द ही खोलने का या जो है कि एक संकेत दिया है। सब सब कुछ ठीक रहा, कोरोना अगर कायम कोरोना पे जो है संकट दूर रहा कोरोना से, तो जल्द ही हो सकता है कि बिहार के सभी कॉलेज स्कूल खोल दिए जाए। तो बता दूं कि इस बार जो है बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद जितने भी मेडिकल इंजीनियरिंग के कॉम्पिटिटिव एग्जाम कर कंडक्ट थे, इस बार उसका कोई भी जो है नोटिस नहीं आया है। यानी इस बार कोई भी डिप्लोमा, कोई भी इंजीनियरिंग, कोई भी मेडिकल कॉलेज के जो सीटें हैं खाली रह जाएंगे, इस बार 2021 में एडमिशन नहीं होगा। तो इनके पास बहुत समय है ताकि जो भी इनके हाथ में अपॉर्चुनिटी आया है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम जैसे कि राजस्व भूमि सुधार विभाग के अंतर्गत अमीन के पोस्ट के लिए, जलवायु विभाग के अंदर अमीन के पोस्ट के लिए, साथ ही ट्यूटर हेल्थ डिपार्टमेंट के ट्यूटर के लिए, सीनियर रेजिडेंट के लिए, तो ये सारे प्रक्रिया को समय पे अंजाम दे सकते हैं। ठीक है, तो इनके पास भरपूर समय है और हो सकता है कि अब इनके पास काम नहीं रहेगा, सब कुछ डिपार्टमेंट खुल गया है, तो ये लोग क्या करेंगे, इसी पे ना फोकस करेंगे। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं online senior resident tutor and health department, उसके बाद है Amin under department of environment forest and climate change. उसके बाद online application portal of Amin department of revenue and land department. ठीक है, तो बता दें कि बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता पर बोर्ड के पास जो एग्जाम कंडक्ट करवाने वाली है, इनके पास इस बार बहुत समय है क्योंकि मेडिकल इंजीनियरिंग के एग्जाम कंडक्ट नहीं हो रहे हैं इस बार, तो सारा फोकस इनका जो है अमीन प्रक्रिया, ट्यूटर प्रक्रिया पे ही फोकस रहेगा। इसलिए उम्मीद है कि जल्द ही आप लोग का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाए। तो अभी आप लोग कोई क्वेश्चन नहीं करेंगे उम्मीद करते हैं, क्योंकि जब तक शिक्षा मंत्री एजुकेशनल से रिलेटेड कोई स्थान को खोलने का आदेश नहीं देते हैं तब तक ना हम कुछ कर सकते हैं, ना आप कुछ कर सकते हैं, ना विभाग कुछ कर सकती है। तो ये सब कुछ अभी सरकार के अंदर में है और आप सभी को बताएंगे कि आप लोग एकजुट होकर आप लोग अगर ट्विटर पे कैंपेन चलाएंगे तो हो सकता है, मैं आपको रास्ता दिखा देता हूँ, ट्विटर पे कैंपेन चलाएंगे तो हो सकता है सरकार की आंखें खुले और आप लोग का एग्ज़ाम जो छः महीना में होने वाला हो दो या तीन महीना में हो सके। ठीक है, तो बस इसी विश्वास के साथ, इसी उम्मीद के साथ मैं यही कहूँगा कि आप उम्मीद बनाए रखें और किसी एक एग्ज़ाम पे फोकस ना करें। और जो मैं सेट लाता हूँ शाम के सात पंद्रह में, वो सभी एग्ज़ामों के लिए हेल्प करेगा, बिहार के जो भी एग्ज़ाम और आगामी बिहार एसएससी इंटर स्तरीय स्नातक स्तरीय का अपन जल्दी आने वाला है तो उसमें भी आपका हेल्प करेगा। तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए और शाम के सात पंद्रह में जो सेट आता है उससे जुड़े रहिए ताकि बिहार के किसी भी एग्ज़ाम को आप आसानी से क्रैक कर पाए। ठीक है, चलिए उम्मीद करते हैं कि आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा और Doubt क्लियर हो गया होगा तो एक लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, बस दिल से यही कहूँगा। चलिए इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का वीडियो देखने के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए, लाइक करने के लिए, शेयर करने के लिए।